मेरे प्रिय विद्यार्थियों, वर्ग खष्ट विषय संस्कृत में हम लोग आज पुरुष के बारे में पढ़ेंगे। पुरुष क्या है, पुरुष किसे कहते हैं? तो जो काम को करता है उसे हम पुरुष कहते हैं। पुरुष तीन पर पुरुष तीन प्रकार के होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। प्रथम पुरुष में सह, तौ, ते, यानी वह, वे दोनों, वे लोग। मध्यम पुरुष में त्वम, युवाम, यूयम, तुम, तुम दोनों, तुम लोग। उत्तम पुरुष में अहम, अवाम, वयम, मैं, हम दोनों, हम लोग। यही तीन पुरुष होता है। जितने भी सारे कार्य होते हैं, सभी कार्य को करने वाले यही तीन पुरुष होते हैं। यानी कोई भी वाक्य जब हम लेते हैं तो वही यही तीनों पुरुष के अंतर्गत में आता है। या तो प्रथम पुरुष में आएगा, या मध्यम पुरुष में, या उत्तम पुरुष में। तो सबसे पहले हम लोग को पुरुष की जानकारी रखनी बहुत ज़रूरी है। पुरुष को याद करने का एक और तरीका भी है, मैं, हम उत्तम पुरुष, तू, तुम मध्यम पुरुष और सब अन्य पुरुष। तो इसको भी आप लोग दो चार बार रट लेंगे तो याद हो जाएगा। जब पुरुष आप लोगों को पता चल जाएगा तो इसके बाद बाद है लकार। लकार ऐसे तो बहुत से होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से आप लोगों को पांच लकार के बारे में पढ़ना है, जिसमें पहला लकार है लट लकार, वर्तमान काल। लट लकार वर्तमान काल। वर्तमान काल किसे कहते हैं? जो काम अभी हो रहा है, अभी हम लोग करते हैं, उसे वर्तमान काल कहते हैं। तो वर्तमान काल लट लकार में रूप चलता है क्रिया का, जैसे पठ पढ़ना एक क्रिया है और पठ धातु पढ़ना का पठ धातु हो गया। इसका लट लकार में रूप चलता है पठति, पठतः, पठंती, पठसी, पठथ, पठथ, पठामि, पठावः, पठामः। तो प्रथम पुरुष में पठती होता है एक वचन में। एक बात और, वचन तीन तरह के होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। ऐसे तो हिंदी और अंग्रेजी में दो वचन होते हैं, लेकिन संस्कृत में तीन वचन होते हैं। एक वचन से एक का बोध होता है, द्विवचन से दो का और बहुवचन से दो से अधिक का। तो इस तरह से वचन तीन होते हैं। अब यदि आप लोग पुरुष समझ गए होंगे और लट लकार इसका जो रूप चलता है इसको यदि याद कर लेते हैं तो हम लोग संस्कृत अनुवाद भी बना सकते हैं। जैसे हम यहाँ देखते हैं, वह किताब पढ़ता है, एक वाक्य है। इसमें सबसे पहले हमको देखना है कि यह वाक्य जो है कौन पुरुष में आता है। तो हम पहले ही बताए हैं कि मैं, हम उत्तम पुरुष, तू, तुम मध्यम पुरुष और सब अन्य पुरुष। तो इसमें तो न मैं है न तो तुम है, है वह, यानी कि बाकी सब अन्य पुरुष। तो इसमें अन्य पुरुष, वह अन्य पुरुष में आता है। तो इसका संस्कृत अनुवाद जब हम करेंगे तो वह का हो गया सह, किताब का हो गया पुस्तकम, और पठती, ये रूप जो लगाए हैं तो कैसे हम लगाए हैं, इसमें हम देखते हैं कि वह किताब पढ़ता है, वह प्रथम पुरुष एक वचन में है, तो प्रथम पुरुष एक वचन का क्रिया लगाए हैं जो कि है पठती। दूसरा उदाहरण लेते हैं, तुम किताब पढ़ते हो। तो इसको सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कौन पुरुष में है। तो मैं, हम उत्तम पुरुष, तू, तुम मध्यम पुरुष, तुम हो गया मध्यम पुरुष, तो तुम का संस्कृत हो गया त्वम, किताब का पुस्तकम। अब यहाँ पठसी दिए हैं, त्वम पुस्तकम पठसी, तो पठसी कैसे हो गया है रूप? तो त्वम, तुम मध्यम पुरुष एक वचन का है, तो मध्यम पुरुष एक वचन में पठ धातु का रूप होता है पठसी, इसलिए हो गया त्वम पुस्तकम पठसी। तीसरा उदाहरण ले लिए हैं, मैं किताब पढ़ता हूँ। तो इसमें पुरुष को देखना है कि मैं किताब पढ़ता हूँ, यह कौन पुरुष में है? तो मैं उत्तम पुरुष में है, तो मैं का हो गया अहम, किताब का पुस्तकम। आई पठामी लिखे हैं तो पठामी कैसे हो गया है? तो उत्तम पुरुष एक वचन, उत्तम पुरुष एक वचन में देखिए पठामी है, इसलिए हो गया अहम पुस्तकम पठामी। एक वाक्य और लिए हैं, वे लोग विद्यालय जाते हैं। इसमें हम देखते हैं, सबसे पहले देखेंगे कि कौन पुरुष है, तो वे लोग विद्यालय जाते हैं, तो वे लोग क्या आ जाएगा? अन्य पुरुष, यानी कि प्रथम पुरुष बहुवचन में, तो वे लोग का हो गया ते, विद्यालय का विद्यालयम, और चूंकि वे लोग विद्यालय जाते हैं, वे लोग बहुवचन में है, इसलिए प्रथम पुरुष का बहुवचन होता है पठंती, तो उसी तरह से हो जाएगा गच्छन्ति, ते विद्यालयम गच्छन्ति। तो इस तरह से आप लोग पुरुष को याद कर लीजिएगा और लट लकार में पठ धातु को याद कर लीजिएगा, और तब संस्कृत अनुवाद बनाने के लिए आ जाएगा। कुछ आ, अपने खुद स्वयं वाक्य ले करके और इसको संस्कृत अनुवाद कीजिएगा।